Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम chapter number 2 factors and multiples के Brain Teasers के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो देखिए, हमने इस चैप्टर के जितने वर्कशीट थे उनके सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं एंड वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस को भी सॉल्व कर लिया था। तो अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर वो वीडियोस देख सकते हैं। एंड अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक कर देना। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन को प्रेस करना ताकि मेरी आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन क्या है Brain Teasers में, टिक द करेक्ट ऑप्शन, ठीक है। यह क्वेश्चंस दिए गए हैं और जो, जो भी करेक्ट ऑप्शन है इसे आपको टिक करना है। तो देखिए, फर्स्ट में है 6 bells commence tolling together and toll at intervals of 2, 4, 6, 8, 10 and 12 seconds respectively. After how many minutes will they toll together again? तो देखिए, क्वेश्चन में बेसिकली क्या है कि 6 बेल्स हैं, ठीक है, और वे बजना शुरू होते हैं। कमेंस मीन्स स्टार्ट होना है, वे बजना शुरू होते हैं कितने इंटरवल पर, 2, 4, 6, 8, 10 एंड 12 सेकेंड्स पर, ठीक है। तो क्वेश्चन इसमें है कि after how many minutes will they toll together again, फिर वे कितने मिनट बाद एक साथ बजेंगे, ठीक है। तो यहाँ देखिए, जो टाइमिंग हमें दिया गया है ना, सेकंड्स में दिया गया है और आंसर हमें फाइंड करना है मिनट्स में। तो देखिए, इस तरह का क्वेश्चन हमने वर्कशीट में किया हुआ है, इसके इस चैप्टर के जो वर्कशीट है उसमें किया हुआ है। तो इसमें क्या करना है ना, ये जो टाइमिंग दिया गया है बेसिकली इसका हमें क्या करना है, एलसीएम फाइंड करना है। और एलसीएम फाइंड करके जो आएगा एलसीएम तो वो सेकंड में होगा, क्योंकि यहाँ टाइमिंग सेकंड में दिया गया है, तो उसे हम मिनट में चेंज कर लेंगे, ठीक है। तो देखिए, इनके हम एलसीएम फाइंड करते हैं। तो देखिए, सारे नंबर 2 से डिवाइड चले जाएंगे, तो हम 2 से डिवाइड करेंगे, 1 टाइम्स जाएगा 2, 4 2 टाइम्स जाएगा, 6 3 times, 8 4 times, 10 5 times and 12 6 times. Again हम 2 से स्टार्ट करते हैं, तो 1 तो एज it is आ जाएगा, 2 से 2 डिवाइड जाएगा तो 1, 3 भी एज it is आ जाएगा, यहाँ यहाँ 2 टाइम्स जाएगा, 5 एज it is आ जाएगा एंड 6 2 से 3 टाइम्स जाएगा, ठीक है। फिर देखिए यहाँ पे 2 है, यहाँ पे 1 टाइम्स 2 है, तो हम फिर से 2 से करेंगे, 1 1 तो एज it is आ गया, 3 भी एज it is आ जाएगा, डिवाइड नहीं जाएगा 2 से, और यहाँ 1 हो जाएगा, 5 भी एज it is आएगा, 3 भी, ठीक है। अब देखिए कोई भी नंबर 2 से डिवाइड नहीं जाएगा, तो अब हम क्या करेंगे, 3 से डिवाइड करेंगे, क्योंकि यहाँ पे 3 है। 1 हो गया, यहाँ 1 आ गया, यहाँ 5 रह गया ऐसे ही, एंड 1। अब देखिए सारे नंबर 1 में आ चुके हैं सिर्फ 5 को छोड़ के, तो हम अब हम 5 से डिवाइड करेंगे, तो वन टाइम्स जाएगा। अब हमें स्टॉप कर देना है यहाँ पे, ठीक है। तो एलसीएम क्या आया है, लिखेंगे हम LCM of two four six eight ten and twelve. कि कौन कौन से नंबर आया, देखिए two one two three, three times आया है, ठीक है। Two into two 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 three times आया है एंड थ्री वन टाइम्स आया है एंड फाइव वन टाइम्स आया है, ठीक है। तो इन सभी को मल्टीप्लाई करेंगे तो वन ट्वेंटी होगा, ठीक है। हम्म, वन ट्वेंटी होगा। अब क्या करेंगे, ये वन ट्वेंटी क्या है, सेकंड में है, ठीक है। और हमें आंसर किसमें चाहिए, यहाँ देखिए मेंशन किया हुआ है, आंसर हमें चाहिए मिनट्स में। तो इसे हम सिक्सटी से सेकंड को अगर मिनट में कन्वर्ट करना है तो हमें क्या करना होता है, सिक्सटी से डिवाइड करना होता है। तो हम इसे वन ट्वेंटी को सिक्सटी से डिवाइड कर देंगे तो ये मिनट में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। तो सिक्सटी से जब डिवाइड जाएगा तो कितने टाइम्स जाएगा, देखिए टू टाइम्स, ठीक है। तो आंसर हो गया टू मिनट्स। ठीक, तो देखिए टू मिनट्स कौन से ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है। तो देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या है, the HCF of two numbers is eleven and their LCM is seven thousand seven hundred, ठीक है। टू नंबर्स हैं और जिनके एचसीएफ कितने हैं इलेवन एंड एलसीएम कितना है seven thousand seven hundred. If one of the numbers is two seventy five, तो कहा गया है कि उसमें से दो नंबर में से एक नंबर अगर टू सेवेंटी फाइव है then the other number is, तो दूसरा नंबर कौन सा है। तो देखिए इस टाइप का क्वेश्चन हमने वर्कशीट में किया हुआ है। तो ये क्वेश्चन बेसिकली एक फार्मूला है जिस पे बेस्ड है। कौन सा फार्मूला है, product of HCF and LCM equal to product of two numbers, है ना, ये फार्मूला है। तो इस क्वेश्चन को हम उसी फार्मूले के अकॉर्डिंग करेंगे। तो देखिए एच सी एफ इलेवन है and L C M seven thousand seven hundred है, ठीक है। और फर्स्ट नंबर टू सेवेंटी फाइव है, हमें सेकंड नंबर फाइंड करना है। तो जो फार्मूला हम जानते हैं उसका यूज हम करेंगे अकॉर्डिंग टू कौन सा फार्मूला है, H C F into L C M, दोनों का प्रोडक्ट क्या होता है, टू नंबर्स के प्रोडक्ट के इक्वल। तो H C F into L C M equal to हम लिखेंगे product of of two numbers, है ना। तो देखिए एच सी एफ दिया हुआ है इलेवन एंड एल सी एम कितना है सेवन सेवन जीरो जीरो, ठीक है। एंड फर्स्ट नंबर टू सेवेंटी five है, तो सेकंड नंबर हमें नहीं मालूम है, ठीक है ना। तो आ, हम सपोज कर लेते हैं कि एक्स है, ठीक है। सेकंड नंबर हम सपोज करते हैं एक्स है। तो अब देखिए यहाँ eleven into seven thousand seven hundred है और इधर एक्स के साथ टू सेवेंटी फाइव क्या है, मल्टीप्लाइड में है। तो जब टू सेवेंटी फाइव को हम लेफ्ट में लाएंगे तो डिवाइड में हो जाएगा इनके साथ, तो eleven into seven seven zero zero divided by two seventy five equal to x. अब देखिए यहाँ देखिए ये फाइव से दोनों कैंसिल हो जाएंगे, तो फाइव से कैंसिल होगा तो यहाँ हो जाएगा फिफ्टी फाइव एंड यहाँ हो जाएगा आपका वन फाइव फोर ज़ीरो, ठीक है। और अब इलेवन से फिर से ये कैंसिल होगा फाइव टाइम्स, इलेवन फाइव से फिफ्टी फाइव एंड फिर फाइव से ये नंबर कैंसिल हो जाएगा तो three times five three fifteen zero and eight, ठीक है। तो एक्स का वैल्यू क्या हो गया, देखिए एक्स का वैल्यू थ्री हंड्रेड एट, ठीक है। तो सेकंड नंबर क्या हो गया, थ्री हंड्रेड एट। हमने सेकंड नंबर को अज्यूम किया था ना कि एक्स है, सपोज किया था, तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं therefore second number equal to three hundred eight. अब किस ऑप्शन में है थ्री हंड्रेड एट, देखिए थर्ड ऑप्शन में, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन है देखिए, the greatest possible length which can be used to measure exactly the lengths of seven metre, three metre eighty five centimetre, twelve metre ninety five centimetre is. कहा गया है कि वो कौन सा ग्रेटेस्ट पॉसिबल लेंथ होगा जो कि एग्जैक्टली मेजर कर दे इन मेजरमेंट को, सेवन मीटर इनको मेजर कर दे एग्जैक्टली, ठीक है। तो क्या करेंगे इसमें इनके आ, सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ देखिए यूनिट किसमें दिया हुआ है, इसमें यूनिट मीटर में है, इसमें मीटर एंड सेंटीमीटर में है, इसमें भी मीटर एंड सेंटीमीटर में है। तो सबसे पहले ना इनके यूनिट को हम सेम करेंगे। तो देखिए ये नंबर्स जो दिए गए हैं हमें ये सेम यूनिट में नहीं है, तो हमें सबसे पहले क्या करना होगा, इनके यूनिट को सेम करना होगा। यहाँ मीटर में है, यहाँ मीटर एंड सेंटीमीटर है, यहाँ भी मीटर एंड सेंटीमीटर है, तो हम सभी को सेंटीमीटर में चेंज कर लेते हैं। तो मीटर को जब हम सेंटीमीटर में चेंज करते हैं तो क्या करना होगा, सेवन को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना होगा, ठीक है। तो ये सेंटीमीटर में चेंज हो जाएगा, तो सेवन हंड्रेड सेंटीमीटर, ठीक है। सिंस यहाँ हम लिख सकते हैं one metre equal to hundred centimetre, ठीक है। फिर है three metre and eighty five centimetre, तो थ्री मीटर को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे प्लस एट्टी फाइव है। अब इन इनको ऐड करके आ जाएगा आपको three hundred plus eighty five, three hundred eighty five centimetre, ठीक है। यहाँ देखिए ट्वेल्व मीटर है तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेल्व को एंड प्लस नाइन्टी फाइव, तो यहाँ हो जाएगा आपका twelve hundred one thousand two hundred ninety five centimetre, ठीक है। अब देखिए इनका क्या करना होगा आपको, सेवन हंड्रेड सेंटीमीटर आ गया, three eighty five centimetre and twelve ninety five centimetre.
अब देखिए यहाँ पे क्या करना है हमको, greatest greatest possible length find करना है जो कि इन नंबर्स को एग्जैक्टली डिवाइड कर दे। इसके लिए हमें क्या करना होगा, इनके एचसीएफ फाइंड करने होंगे। तो जो एचसीएफ आएगा वो ही तो इन नंबर्स को एग्जैक्टली डिवाइड करेगा ना, तो हमें इनका एचसीएफ फाइंड करना है। तो एचसीएफ फाइंड करने के लिए आपके बुक में थ्री मेथड दिए गए हैं, आपको जो भी इजी लगता है आप कर सकते हैं। हम यहाँ पे आपको कंटिन्यू डिवीजन मेथड से फाइंड करके बताते हैं, ठीक है। तो कंटिन्यू डिवीजन मेथड में क्या होता है कि देखिए तीन नंबर दिए गए हैं, इनमें सबसे छोटा नंबर कौन सा है, थ्री एट्टी फाइव। तो थ्री एट्टी फाइव से हम डिवाइड करेंगे किसे, इससे बड़े वाले नंबर को, सेवन हंड्रेड को, ठीक है। इसे अभी रहने देते हैं, बाद में करेंगे। तो वन टाइम्स जाएगा तो देखिए थ्री एट्टी फाइव हुआ, ठीक है। माइनस करेंगे तो टेन से फाइव जाएगा फाइव, और यहाँ नाइन से एट जाएगा तो वन, और यहाँ सिक्स से थ्री जाएगा तो थ्री, थ्री हंड्रेड फिफ्टीन आ गया। अब देखिए यहाँ ज़ीरो आपका नहीं आया है, तो जब तक रिमाइंडर ज़ीरो ना आए ये कंटिन्यू रहेगा। अब देखिए थ्री हंड्रेड एट्टी फाइव यहाँ क्या, जो पहले डिवाइज़र था वो अब डिविडेंड बन जाएगा, ठीक है। तो थ्री फिफ्टीन से थ्री एट्टी फाइव को डिवाइड करते हैं तो वन टाइम्स जाएगा, थ्री वन फाइव आया, माइनस करेंगे ज़ीरो आया, एट से वन माइनस जाएगा सेवन, ठीक है। अब देखिए अभी भी ज़ीरो नहीं आया है तो थ्री फिफ्टीन आपका यहाँ डिविडेंड बन जाएगा, जो पहले डिवाइज़र था वो बाद में डिविडेंड बन जाएगा। तो यहाँ देखिए फोर टाइम्स जाएगा, ज़ीरो माइनस करेंगे फाइव आया एंड यहाँ होगा थ्री, ठीक है। अब देखिए अभी भी नहीं आया है तो थर्टी फाइव से किसे डिवाइड करेंगे, सेवेंटी को। यहाँ देखिए टू टाइम्स डिवाइड चला जाएगा, माइनस करेंगे आ, नहीं टू टाइम्स गया तो यहाँ सेवेंटी होगा, थर्टी फाइव नहीं सेवेंटी होगा, ठीक है। और माइनस करने से यहाँ देखिए ज़ीरो आ जाता है। तो जब रिमाइंडर ज़ीरो आ जाए उस वक्त जो डिवाइज़र होता है, ध्यान रखिएगा जब ज़ीरो रिमाइंडर ज़ीरो आ जाए तो उस वक्त जो डिवाइज़र होता है वो ही आपका एच सी एफ हो गया। तो यहाँ डिवाइज़र क्या है, थर्टी फाइव, तो इन, इन दोनों का एच सी एफ क्या हुआ, थर्टी फाइव। तो देखिए थ्री एट्टी फाइव और सेवन हंड्रेड का एच सी एफ कितना आया है, थर्टी फाइव सेंटीमीटर। अब इस थर्टी फाइव से क्या करेंगे, जो थर्ड बिगेस्ट नंबर था उसे डिवाइड करेंगे ट्वेल्व नाइन्टी फाइव को। तो देखिए थ्री टाइम्स जाएगा, थर्टी फाइव को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ हो जाएगा हंड्रेड फाइव, माइनस करेंगे तो यहाँ आएगा फोर और यहाँ आएगा आपका टू, वन माइनस वन जीरो। और अब अब डिवाइड नहीं जा पाएगा तो फाइव नीचे लाएंगे, ठीक है। अब देखिए सेवन टाइम्स जाएगा डिवाइड, तो सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी फाइव को तो यहाँ हो जाएगा टू फोर्टी फाइव, माइनस करेंगे ज़ीरो। तो देखिए थर्टी फाइव इस ट्वेल्व नाइन्टी फाइव को एग्जैक्टली डिवाइड कर देता है, तो इसका मतलब क्या हुआ, थर्टी फाइव इन तीनों नंबर्स का एच सी एफ है। तो H C F of Thirty five and twelve ninety five is thirty five. तो देखिए थर्टी फाइव तीनों के एच सी एफ हो गए ना, ट्वेल्व नाइन्टी फाइव के भी हो गए, थ्री एटी फाइव का भी एंड सेवन हंड्रेड। इन तीनों नंबर्स को थर्टी फाइव एग्जैक्टली डिवाइड कर देता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हुआ आपका? आंसर यहाँ आ चुका है कितना, थर्टी फाइव सेंटीमीटर, ये ऑप्शन फर्स्ट में है, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन है देखिए, two fifty two can be expressed as a product of primes as, मतलब हमें क्या करना है, टू फिफ्टी टू का प्राइम फैक्टराइजेशन करना है, ठीक है। तो देखिए टू फिफ्टी टू का हम प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं। प्राइम फैक्टराइजेशन मीन्स इनके प्राइम फैक्टर्स फाइंड करने हैं, ठीक है। तो इनके जो भी फैक्टर्स होंगे वो प्राइम नंबर्स में होने चाहिए। तो देखिए टू फिफ्टी टू, टू से डिवाइड चला जाएगा और टू एक क्या है, प्राइम नंबर है, तो वन टाइम्स जाएगा, फिर टू यहाँ होगा एंड टू सिक्स, हाँ वन ट्वेंटी सिक्स होगा। फिर से टू से डिवाइड करेंगे तो यहाँ आएगा सिक्स एंड थ्री, ठीक है। फिर से हम अब देखिए टू से डिवाइड नहीं जाएगा ये सिक्सटी थ्री, थ्री से डिवाइड करेंगे हम, थ्री से डिवाइड जाएगा ट्वेंटी वन होगा, फिर थ्री से करेंगे तो सेवन होगा एंड अब थ्री से नहीं जाएगा तो सेवन से करेंगे वन। अब हमें स्टॉप कर देना है। तो देखिए इनके प्राइम फैक्टर्स क्या क्या आए हैं, क्या क्या है, टू टू टाइम्स है, थ्री थ्री टाइम्स है एंड सेवन वन टाइम्स है, ठीक है। तो ये किस ऑप्शन में है देखिए, two two times, three three times and seven one times, option number one देखिए, ऑप्शन नंबर वन ये हो गया इसका आंसर, ठीक है। Two two times, three two times and seven. तो यहाँ हम आंसर ऑप्शन नंबर वन लिख देते हैं हम, two into two into three into three into seven, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। नेक्स्ट है देखिए, which of the following is a factor of every natural number. इनमें से कौन सा है जो कि हर नेचुरल नंबर का फैक्टर होता है? तो वन होगा इसका आंसर, है ना, वन सभी नेचुरल नंबर का फैक्टर होता है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बी में आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, ठीक है, इनके आंसर दीजिए। बी का फर्स्ट में है find the highest common factor of thirty six and eighty four. Thirty six and eighty four का क्या करना है, एच सी एफ फाइंड करना है हमें। तो चलिए देखिए इनका एच सी एफ फाइंड करते हैं थर्टी सिक्स एंड एटी फोर का, ठीक है। तो कौन सा मेथड से करेंगे हम, यहाँ हम प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से इनके फैक्टर्स फाइंड करते हैं, ठीक है। थर्टी सिक्स के प्राइम फैक्टर्स फाइंड कर लेते हैं पहले, तो टू से डिवाइड जाएगा थर्टी सिक्स तो एटीन टाइम्स जाएगा, फिर टू से डिवाइड जाएगा तो नाइन टाइम्स जाएगा, ठीक है।
अब देखिए टू से ये डिवाइड नहीं जाएगा, थ्री से करेंगे। अब थ्री से थ्री टाइम्स एंड अगेन हम थ्री से करेंगे तो वन टाइम्स। अब इस स्टॉप हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। अब एटी फोर को देखिए, एटी फोर भी टू से डिवाइड चला जाएगा, फोर्टी टू होगा यहाँ पे, फिर से टू से करेंगे तो ट्वेंटी वन। अब हम थ्री से करेंगे क्योंकि ट्वेंटी वन टू से डिवाइड नहीं होता है तो सेवन टाइम्स जाएगा, सेवन से करेंगे तो वन, यहाँ स्टॉप हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इनके जितने प्राइम फैक्टर्स आए हैं यहाँ हम नोट कर लेते हैं। थर्टी सिक्स का आया है आपका two into two into three into three and eighty four का क्या है, two into two into three into seven. अब इनमें देखिए कौन कौन से नंबर कॉमन है, ठीक है। थर्टी सिक्स एंड एट्टी फोर के जो प्राइम फैक्टर्स आए हैं तो यहाँ टू देखिए, यहाँ भी टू है, टू टू, इन दोनों में टू टू टाइम्स है। थ्री देखिए थर्टी सिक्स में टू टाइम्स है बट एट्टी फोर में वन टाइम्स है, ठीक है। तो जो नंबर्स कॉमन है वो ही इनके हाईएस्ट कॉमन फैक्टर्स हो जाएंगे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे H C F equal to two into two into three, तो क्या हो गया आंसर ट्वेल्व, ठीक है। तो थर्टी सिक्स एंड एटी फोर का जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है वो क्या आया आपका ट्वेल्व। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, बी में क्या है, how many factors does thirty six है, थर्टी सिक्स के कितने फैक्टर्स हैं। तो देखिए थर्टी सिक्स के कौन कौन से फैक्टर्स हो जाएंगे, थर्टी सिक्स के वन फैक्टर होगा, टू भी होगा, थ्री भी होगा, टू भी डिवाइड कर लेता है, थ्री भी डिवाइड कर देता है, ठीक है। फिर फोर भी डिवाइड कर देता है थर्टी सिक्स को, फाइव नहीं करता है, सिक्स सेवन एट नहीं करेगा, नाइन करेगा, इलेवन ट्वेल्व, ट्वेल्व करेगा, इलेवन नहीं करेगा, फिर एटीन करेगा एंड थर्टी सिक्स। तो कितने फैक्टर्स हो गए, one two three four five six seven eight nine. तो यहाँ हम लिखेंगे नाइन फैक्टर्स, ठीक है। नेक्स्ट है देखिए, express one thirty two as the sum of two odd primes, ठीक है। ऑड प्राइम्स हमें फाइंड करना है, मतलब दो दो ऐसे प्राइम नंबर फाइंड करने हैं जिनको अगर ऐड करो आप तो वन थर्टी टू आए, ठीक है। दो ऐसे प्राइम नंबर फाइंड करने हैं जिन नंबर्स को आप ऐड करो ना तो वन थर्टी टू आना चाहिए। तो बहुत इजी है, देखिए वन थर्टी टू अगर इसको आप एग्जैक्टली डिवाइड करो आ, तो सिक्सटी प्लस सेवेंटी, देखिए सिक्सटी और सेवेंटी को ऐड करते हैं तो कितना आता है, सिक्स वन थर्टी आता है, ठीक है। इसके आसपास आ रहा है, आ रहा है ना। अब इसी में वन वन दोनों में आप दे दो तो यहाँ क्या आ जाएगा सिक्सटी वन और यहाँ सेवेंटी वन। इन दोनों को जब ऐड करो आप तो देखो वन थर्टी टू आता है। तो वन थर्टी टू के जो ऑड प्राइम्स हमें फाइंड करने थे वो क्या हो गए, sixty one and seventy one.
अब देखिए डी में क्या है, what should be added to 4057 to make it divisible by 9। मतलब कि ये नंबर जो है ना 4057, ये 9 से डिविजिबल नहीं है, ठीक है। तो 4057 ये कहा गया है कि 9 से डिविजिबल नहीं है, तो इसे इसमें और कौन सा नंबर ऐड किया जाए कि वो 9 से डिविजिबल हो जाए। तो देखिए 9 का डिविजिबिलिटी रूल क्या है, इनके डिजिट्स का सम जो आएगा वो 9 से अगर डिविजिबल होगा तो ये नंबर 9 से डिवाइड हो जाता है। तो देखिए इनके डिजिट्स का सम ऐड सम फाइंड करते हैं, लिखेंगे सम ऑफ द डिजिट्स, ठीक है। तो 4 है ना, 4 प्लस 0 प्लस 5 प्लस 7, ठीक है। तो ये डिजिट्स हैं, इनके सम फाइंड कीजिए तो five, four plus five nine and nine plus seven sixteen. तो देखिए 16 9 से डिवाइड नहीं होता है, बट आप सोचिए कि 16 में क्या हम ऐड करें कि वो 9 से डिवाइड हो जाए। तो देखिए 18 जो होता है ना, 16 के बाद 18 वो 9 से डिवाइड होता है। तो आप यहाँ देखिए 2 को ऐड कर दो, 16 में अगर हम 2 ऐड करेंगे तो 18 आ जाएगा, और 18 क्या होता है, 9 से डिविजिबल होता है। तो यहाँ हम क्या आंसर देंगे, क्या ऐड करना है हमें, 2। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा 2, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, find the HCF of 95, 105 and 115 by continue division method. हमें इन नंबर्स के एचसीएफ फाइंड करने हैं कंटिन्यू डिवीजन मेथड से। देखिए आपको मेंशन किया गया है खास तौर पर कि कंटिन्यू डिवीजन मेथड से करना है, ठीक है। तो आपको जब भी एग्जाम में कोई इस तरह के एचसीएफ फाइंड करने आए और मेथड को आपको मेंशन कर दिया जाए कि आपको इसी मेथड से करना है, तो आपको उसी मेथड से करना होगा, ठीक है। तो चलिए करते हैं इसे। 95, 105 एंड 115। अब कंटिन्यू डिवीजन मेथड में क्या होता है, यहाँ पे देखिए जो सबसे छोटा नंबर है ना इन तीनों में सबसे छोटा नंबर कौन सा है, 95, ठीक है। और उससे जो बड़ा नंबर है 105, तो छोटे वाले से बड़े वाले को हम डिवाइड करते हैं पहले। तो देखिए 95 से हम डिवाइड करेंगे 105 को, 1 टाइम्स डिवाइड जाएगा, 95 हुआ, माइनस करेंगे 0 आया, यहाँ 1। अभी देखिए रिमाइंडर क्या है, रिमाइंडर 10 है, 0 नहीं आया है। तो जब रिमाइंडर 0 आ जाए तब हमें स्टॉप करना है, अभी हमें कंटिन्यू रखना है। तो जो यहाँ डिवाइजर है वो अब नेक्स्ट स्टेप में डिविडेंड बन जाएगा। तो 10 से देखिए 95 को डिवाइड करेंगे तो 9 टाइम्स जाएगा, 90 हुआ, माइनस करेंगे 5 हो गया, यहाँ 0। अभी भी देखिए रिमाइंडर 0 नहीं आया है, तो 10 यहाँ डिविडेंड बन जाएगा, 5 से 2 टाइम्स जाएगा, 10 आया। अब देखिए रिमाइंडर 0 आ चुका है, ठीक है, ठीक है। तो जब रिमाइंडर 0 हो तो उस वक्त डिवाइजर क्या है, उस वक्त डिवाइजर 5 है। तो ये इस इन दोनों का क्या हो गया, एचसीएफ हो गया। तो यहाँ हम लिखेंगे 95 HCF of of 95 and 105 क्या हुआ है, 5 हुआ है, ठीक है, इसका एचसीएफ। अब हम इस एचसीएफ से 115 को डिवाइड करेंगे, ठीक। तो यहाँ पर डिवाइड करते हैं 5 से 115 को, 2 टाइम्स जाएगा, 10 हुआ, माइनस करेंगे 1 एंड 5, 3 टाइम्स जाएगा 15, ठीक है। तो यहाँ देखिए 5 क्या करता है, 115 को एग्जैक्टली डिवाइड करते, कर देता है ना। That means 5 क्या हो गया, इन तीनों नंबर्स का एचसीएफ हो गया। देयरफॉर हम कह सकते हैं therefore, uh, HCF of 95, 105 and 115 is 5, ठीक है।